Welcome back guys, हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे और जैसा आपने स्टार्टिंग में वीडियो देखा बिल्कुल इस तरीके का वीडियो है, ध्यान से देखना। सबसे पहले alight motion एप्लीकेशन को यहाँ से आपको ओपन कर लेना होगा। पूरा ये पॉइंटर को गाइस ध्यान से देखना, ठीक है। और यहाँ पे प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, नौ सोलह का रेशियो ले लेना है, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ से ब्लैक स्क्रीन ले लो, क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक कर देने होंगे। अब ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आते हैं। यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे अपना एक फ़ोटो को ऐड करना है, ठीक है। तो चलो उसके लिए प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं और अपना गैलरी से उस फ़ोटो को ऐड करना है। जो भी फ़ोटो आप इसमें ऐड करना चाहते हो, जो भी फ़ोटो आपको अच्छा लगे। अगर मेरा ही फ़ोटो चाहिए तो आप सिंपल सा एक काम कर सकते हैं, आप Telegram ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको फ़ोटो मिल जाएगा, मैं फ़ोटो वहीं पे दे दूँगा, ठीक है। तो चलो एक फ़ोटो तो मैंने ऑलरेडी लिया हुआ है और एक अभी दूसरा फ़ोटो पे मैं यहाँ पे ऐड करके दिखाता हूँ, ठीक है। चलो फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले। तो गाइस देख सकते हैं ये वाला फ़ोटो मैंने ऐड कर लिया हुआ है, ठीक है। अब आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, थर्ड वाले ऑप्शन पे जाकर थोड़ा सा इसको जूम करके अच्छा से एडजस्टमेंट कर देना है। तो अब इस फोटो पे क्लिक करना है, क्लिक कर लेने के बाद इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर लेना है। यहाँ से आपको कलर एंड लाइट पे जानी है। यहाँ पे नीचे में आओगे ना गाइस, यहाँ पे देखोगे एक, देखो ध्यान से, यहाँ पे सैचुरेशन वाइब्रेशन लिखा हुआ है, इसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लो, सैचुरेशन ऊपर में वाइब्रेंस नीचे में, तो आपको सैचुरेशन वाला पे रखना है। इसको पूरा का पूरा माइनस में हंड्रेड परसेंट कर देना है। अभी आपका फ़ोटो ब्लैक एंड वाइट में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से इसको बंद करते हैं, फिर से इस पर क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, ब्लर वाला ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से लेंगे गॉसियन ब्लर, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, गॉसियन ब्लर को ओपन करेंगे। ये बाय डिफ़ॉल्ट zero point one five zero रहता है, इसको कम करके आपको ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी के करीब रखना है, ठीक है। देख सकते हो कुछ इस तरीक़ा से। अब आपको करना क्या है वो आपको ध्यान से देखना है। फिर से आपको वीडियो फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है। अब इस पर यहाँ पे सर्च करना होगा विग्नेट, वी आई जी लिखोगे विग्नेट आ जाएगा। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लो, विग्नेट को ऑन करके इधर से आपको साइज को छोटा कर देना है, ठीक है। तो देखोगे दो, दोनों साइड से आपको ब्लैकनेस टाइप को देखने को मिल जाता है। बस अब इसको बंद कर देते हैं। अब आपको फिर से प्लस करने हैं, शेप वाला ऑप्शन लेना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, डिलीट के राइट साइड में कॉर्नर पे, राइट साइड के कॉर्नर पे देखोगे तो थ्री डॉट है, उसको क्लिक करोगे, फिल कॉम्बिनेशन एरिया सेलेक्ट कर दो, कलर एंड फील पे जाके ये ग्रेडियंट कलर पे चले जाओगे और वाई यहाँ से दो कलर मिल जाता है, एक साइड में ब्लैक और एक साइड में वाइट। तो इस तरीके से हम लोग को रखना है। वाइट बॉक्स पे क्लिक करके इस बॉक्स पे क्लिक करना है, उस पर से नीचे कर देना है, ठीक है। अब ये देख लो ये ख़त्म हो गया, क्लियर है। अब आपको फिर से प्लस करने हैं, शेप का एक ऑप्शन ले लेना है, शेप एडिट शेप पे जाना है और इसको इस तरीके से करके आपको बढ़ा देना है गाइस, इस तरीके से देखो।
इस तरीके से हम लोग टू टू थ्री तक रख देते हैं और एक्स वाई पे क्लिक करते हैं। वाई को इधर से आपको बढ़ाना है थोड़ा सा, ठीक है, कुछ इस तरीके से देख लो, ध्यान से देखना, 204 तक, और रेडियस को आपको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है, ठीक है। ये देख लो, अब ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब इस पर करना क्या है, थोड़ा सा इस तरीके से करके बढ़ा के थोड़ा सा इतना बड़ा आपको रखना होगा, ठीक है, ध्यान से देखो। अब यहाँ पे उसी फ़ोटो को ऐड कर लो गाइस, जो फोटो आपने ऐड किया हुआ था। तो प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं और सेम फ़ोटो को हम लोग को यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है, क्योंकि बैकग्राउंड में भी सेम फ़ोटो रहेगा और आपका इधर भी सेम फ़ोटो रहेगा। तो ये वाला फ़ोटो ले लेते हैं, फ़ोटो को शेप के नीचे रखेंगे, ठीक है, शेप के नीचे चला गया। अब इन दोनों को, फ़ोटो को और शेप को दोनों को सिलेक्ट करेंगे और ये ऊपर से देखोगे सिलेक्ट टू लेयर जहाँ पे लिखा हुआ है ना, यहीं पे सेकंड वाला ऑप्शन को चूज़ कर देना है, ठीक है। अब ये देखोगे उसके अंदर चला जाएगा, ठीक है। अब ग्रुप एक बन गया, ग्रुप पे क्लिक करना, एडिट ग्रुप पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से फ़ोटो को अच्छा से आपको एडजस्टमेंट कर देना है, ठीक है। अब देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप छोटा बड़ा भी करना चाहो कर सकते हो, बहुत ही ईजिली देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये वाला फ़ोटो को इस तरीके से यहाँ पे एडजस्ट करके स्क्रीन पे टैप कर देता हूँ। अब आपको ऊपर में देखोगे लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे तो न्यू प्रोजेक्ट लिखा हुआ, यहाँ पे आपको क्लिक करके बैक करना है। अब ये आपका काम यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे अपना एक चैनल का लोगो ऐड करना है, उससे पहले एक इमोजी ऐड करना है। तो प्लस करते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं और यहाँ से हम दो तीन इमोजी ले लेते हैं, ठीक है। तो चलो ये वाला इमोजी ले लेते हैं। अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे, ये कलर पे क्लिक करके इस बॉक्स पे क्लिक करना है, इसको ऊपर से नीचे कर देना है, ठीक है। अब ये रोबोटो रेगुलर पे क्लिक करना है, यहाँ से आईओएस वाला फॉन्ट में दे दूंगा, ये आईओएस वाला फॉन्ट ले लेना। ओके कर देता हूँ। मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके इसको अच्छा से यहाँ पे एडजस्टमेंट यहाँ पे हम लोग कुछ इस तरीके से कर देते हैं। इसको छोटा बड़ा करना चाहो कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे चैनल लोगो भी आप देख लो कैसे बनाते हैं। तो प्लस करते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं, अपना चैनल लोगो बना लेते हैं। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं यूट्यूबर Vinit Sah, क्योंकि मेरा चैनल लोगो जो है छोटा है तो यूट्यूबर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ Vinit Sah, ठीक है। ध्यान से देखो, आज आपके सामने ही बना के दिखा देता हूँ। अब ये अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लो, रोबोट रेगुलर पे जाना है गाइस, और यहाँ से आपको एक फ़ॉन्ट आपको बताऊंगा, वो वाला फ़ॉन्ट ये बाय डिफ़ॉल्ट है, इसके अंदर आपको ये फ़ॉन्ट आपको मिल जाता है बहुत ही ईजिली, तो उसी फ़ॉन्ट को लेना है। ये देख लो रोबोटो मीडियम लिखा हुआ है, इसको ले लो, ठीक है। अब एटीन पी टी पे क्लिक करना है, इसको यहाँ से करके सेवन कर देना है, ठीक है। सेवन कर देने के बाद इस कलर पे क्लिक करके यहाँ से आपको वाइट कलर को चूज़ करना है। यहाँ से ओके पे क्लिक कर दो, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आके इसको यहाँ पे रखेंगे इसके बाद से इसमें एक इफेक्ट लगाएंगे, तो इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे, टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाएंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से इसको इस तरीके से करके आपको जितना बढ़ाना चाहें जितना आप बढ़ा के इसको छोड़ सकते हो, ठीक है। अब इसको अच्छा से एडजस्ट कर दो, ये देख लो एडजस्टमेंट हो गया। अब इन दोनों को सिलेक्ट करके आपको मर्ज कर देना है। फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दो, ये मर्ज हो गया। देखो कितना कमाल का लग रहा है। इतना हो जाने के बाद आपको अब साउंड को ऐड करना है, तो प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं और अपना गैलरी से साउंड ले लेते हैं गाइस, जो वीडियो हम बना रहे हैं। इस पर क्लिक करते हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट ऑडियो कर देंगे, वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर लेंगे। अब इधर ध्यान से देखो, टेक्स्ट पे क्लिक कर, गाना पे क्लिक करके होल्ड रखेंगे, नीचे मिला के छोड़ेंगे, स्लाइड करके लास्ट तक जाएंगे। ये सभी को एक बार लेफ्ट साइड में जो दिख रहा है ना, सभी को एक ही साथ सेलेक्ट करना है और इस पहला एरो पे क्लिक कर देना, ये आपका पूरा का पूरा एक बार में वन शॉट में हो गया, ठीक है। अब ध्यान से देखो, अब आपको ऊपर भी इमोजी लगाने हैं, तो यहाँ पे प्लस करने हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं गाइस और यहाँ से इमोजी हम लोग ले लेते हैं। इस बार हम लोग दूसरा इमोजी लेंगे, तो चलो ये वाला इमोजी ले लेते हैं, ठीक है। सेम करना है, रोबोटो रेगुलर पे जाके आईओएस वाला फ़ॉन्ट को लेना है, कलर पे जाके कलर को यहाँ से पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट कर देना है, ओके पे क्लिक कर देना है और इसको अच्छा से एडजस्टमेंट करके यहाँ पे रखना है या इस कोना पे रख सकते हो, कहीं भी जहाँ पे आप रखना चाहो रख दो। इसको छोटा कर दो थोड़ा, देखने में अच्छा लगे। अब इसके बाद बॉर्डर एंड साइडों पे जाके ये वाला ऑप्शन पे जाके इसको यहाँ से इनेबल कर दो, ध्यान से देखते रहो, ठीक है। इसको भी हम लोग को फुल वीडियो में कर देना है, ठीक है, परफेक्टली। I hope कि आप लोग को अच्छा से समझ पा रहे होंगे। अब ये जो ग्रुप हम लोग बनाए हैं ऊपर वाला, इस पर क्लिक करते हैं गाइस, ऊपर वाला ग्रुप पे, ठीक है। इस पर बॉर्डर एंड साइडों पे जाएंगे, सेकंड वाला ऑप्शन पे जाके इसको इनेबल करेंगे और इसको यहाँ से थोड़ा सा इनेबल कर देंगे, मतलब ज़ीरो, इसको फोर्टी टू के करीब रख देंगे, ठीक है, हो गया। पहला लिरिक्स है यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ तक है मेरा प्यार, ठीक है। तो चलो यहाँ पे लिखते हैं, प्लस करते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं मेरा प्यार। ध्यान से देखो, मैं कोशिश करता हूँ एकदम क्लियरली बताऊँ आपको, ताकि आपको एकदम क्लियर समझ में आए, तो मेरा भी मेहनत सफल हो। अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे चले जाओ, रोबोटो रेगुलर पे जाके ये वाला फॉन्ट ले लो, इसका नाम है ब्लैक स्वाड, ठीक है। अब इसके बाद कलर पे जाके यहाँ से आपको वाइट कलर को चूज़ करना है और ओके पे क्लिक कर देना है। मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है, इसको अच्छा से यहाँ पे एडजस्टमेंट करना है, थोड़ा सा जूम करना चाहे थोड़ा सा जूम कर सकते हैं, यहाँ पे देख लो कुछ इस तरीक़ा से। ये पहला पहला लिरिक्स है आपका, ध्यान से देखो। अब इसी पे क्लिक करेंगे गाइस, इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, सर्च कर लेंगे ड्राइंग एड D D R W लिखोगे आ जाएगा ड्राइंग ड्राइंग प्रोसेस, यहाँ पर डी आर ए लिखोगे तो आ जाएगा। स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना, एंड पे क्लिक करके टेक्स्ट का शुरू में एक प्लस लगा दो और लास्ट से थोड़ा पहले यहाँ पे एक प्लस लगा दो। इसके बाद से इसको हम सॉरी ये हम लोग का वही रहेगा जो शुरू में लगा है, इसको हम लोग को इधर से जीरो करना है, ठीक है, हो गया। ये देख लो आप कुछ इस तरीके से टेक्स्ट लिखने लगा। अब इसमें एक और इफेक्ट लगाना है, इफेक्ट पे जाएंगे और यहाँ पे सर्च कर लेंगे फेड इन फेड आउट, ठीक है, आ गया। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर दो, बस ये काम आपका कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब हम लोग को क्या करना है, टेक्स्ट हमारा का काम कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग का इफेक्ट, ये गोल वाला जो फोटो लगाए हैं इस वाले पे, ये वाला सॉरी ये वाला पे, इस पे हम लोग को इफेक्ट लगाना है। तो इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, प्रोस मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके ऑक्सीलेट को लेंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करेंगे, ठीक है। अब आपको ध्यान से देखना है, एंगल 45 ही रहेगा, फ्रीक्वेंसी को इधर से कम करके इधर से हम लोग को रखना है 20, ठीक है, 0.20 यहाँ से फ्रीक्वेंसी हम लोग रख देंगे, बस काम खत्म इसका, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड लिखने के लिए यहीं से इसको कॉपी लेयर कर लेना है, यहीं पे आपको पेस्ट करना है, जो भी आपका वर्डिंग है सिर्फ वर्डिंग को यहाँ से चेंजेस कर देने हैं, क्लियर है। इतना सारे काम हो जाने के बाद आपको एक काम और करने होंगे, वो ये है कि एक बार इसको बैक करने होंगे और एक प्रीसेट मैं दूंगा आप गाइस, उसको आपको ऐड करने है। कलर प्रीसेट है, मतलब कलर ग्रेडिंग वाला, ठीक है। ऊपर में तीन ऑप्शन जो दिख रहा है ये कलर ग्रेडिंग के लिए मैं दे दूंगा, इसको हटा देते हैं, ये वाला तीन का, ठीक है। यहाँ से इसको कॉपी थ्री लेयर कर लेंगे, यहाँ से बैक करते हैं। बैक करने के बाद सेम वीडियो पे आ जाएंगे जो वीडियो हम लोग एडिटिंग कर रहे हैं, और ये सेम जगह पे जहाँ से कॉपी किए थे वहीं पे क्लिक करोगे तो पेस्ट थ्री लेयर का ऑप्शन दे देगा आपको, तो पेस्ट थ्री लेयर कर देना। बस अब आपको देख लो वीडियो कितना क्लियरली बन के रेडी हो गया। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा और आपको बहुत पसंद से सीखे होंगे, समझे होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करोगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस।